अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैंने बनाई है सिंपल सी गाउन और मैं आपको दिखा रही हूँ। बहुत ही सिंपल सी फैब्रिक से मैंने बनाई है और ये रिबॉन फैब्रिक है। इसमें आज बहुत ज़्यादा थी। चार मीटर कपड़े में मैंने ये सिंपल सी गाउन्स बनाई है। तो आप देख के मुझे बताएँ कि हमारा गाउन कैसा लग रहा है। तो अभी मैं दिखा रही हूँ आपको अपना गाउन। ये नीचे का घेरा है मेरे गाउन का, वो इतना ज़्यादा सा है। और ये बहुत ही सिंपल कपड़ा है, सिंपल सी प्रिंट है, जिस पे बहुत सिंपल सा लुक भी आया है और बहुत स्मार्ट लुक्स दे रहा है ये गाउन्स। आपको कैसा लग रहा है आप भी बताइएगा। तो ये फ्रंट साइड है मेरा और इसमें मैंने साथ में लगाया है अस्तर और केन भी मैंने लगाई है। ये देखिए, इसके साथ मैंने केन लगाई है, उसके ऊपर जॉइंट किया है मैंने एक अस्तर और इसके नीचे भी मैंने एक केन लगाई है, ओ सॉरी अस्तर लगाई है। और ये रही केन हमारी एकदम प्लेन है। इसमें मैंने फ्रिल इसलिए नहीं डाली है क्योंकि ये मेरा कप फैब्रिक बहुत ही सिंपल सा है। अगर मैं इसमें फ्रिल डाल देती तो ये बहुत ही हैवी हो जाता, हैवीनेस आ जाती इसमें। तो सिंपल सा है, इसीलिए एकदम केन सीधा ही लगाया है मैंने। और ये कमर के पास मैंने एक डोरी लगाई है जिसमें बनाई है मैंने लटकन, वो कपड़ों से ही बनाई है। तो देखिए, ये नीचे मैंने जो लगाई है लटकन की डिज़ाइन, वो फ्रिल डाल के लगाई है, वो नेट से है और ये मेरे प्रिंट वाले कपड़े से है। फिर उसके बाद में बीच में भी नेट है और इसी तरह मैंने दो लटकन लगाया है, साइड में बीच में लटक रहा है। और ये सामने है, पाइपिंग्स लगी हुई है यहाँ पे। और ये है मेरी बटन जिसको मैंने लेके लगाया है बाहर से। तो ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। और यहाँ है मेरा नेक, देखिए नेक पे भी मैंने ऐसे ही नेट से फ्रिल डाली है और इस पे भी मैंने पाइपिंग्स अटैच किया है। और साथ में है मेरी स्लीव्स जिसमें कॉर्नर भी साथ में नीचे निकले हुए हैं, जो पहनने के बाद ऐसे ही लटकेगा। और इस पे भी मैंने फ्रिल ही डाली है, देखिए। और इसमें लगाई है मैंने लेसेस, जो बहुत ही सिंपल सा है और बहुत ही क्यूट लग रहा है और जॉइंटिंग भी इससे पता नहीं चल रही है।
तो अभी ये मेरा फ्रंट साइड है और ये बैक साइड का लेसेस है बांधने वाला। तो मैं आपको दिखाती हूँ बैक साइड भी। तो भी मेरा बैक साइड हो गया ये। तो घेरा बिल्कुल सेम है, जैसे आपने आगे देखा था वैसी ही प्रिंट भी वही सब कुछ है। बस इसमें मैं आपको दिखाती हूँ ऊपर। ये मेरा बोट नेक है। बोट नेक में भी मैंने पाइपिंग अटैच किया है गोल्ड कलर का। और ये इसमें जिप लगाई है मैंने कमर के नीचे। साथ में इसमें भी डोरी है बैक साइड में। सेम वैसी ही डोरी है जैसे आगे थी लटकन वाली। बस इसमें थोड़ा मैंने नेट नीचे ही सिर्फ़ लगाई है, बाकी सारे प्रिंटेड कपड़ों से ही मैंने बनाई है। तो ये है मेरा बैक और स्लिप वैसे ही सेम है। और आप देख ही चुके हैं मेरा फ्रंट। तो आप बताइए कैसा लग रहा है? और ये जो मैंने रिबन लगाई है पीछे बैक साइड में बांधने के लिए तो अगर आप इस रिबन को बांधते हैं तो बहुत गुड लुक, स्मार्ट लुक देता है। और ये इसका दुपट्टा है। दुपट्टा इस सिंपल सा है, क्योंकि ये गाउन भी सिंपल है, इसलिए सिंपल सा ही दुपट्टा है और इसमें भी लटकन अटैच किया हुआ है। तो कैसा लग रहा है? आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके मुझे बताइएगा तो मैं डिटेल्स से इसकी कटिंग्स भी आपको बताऊंगी और ये कैसा बनता है वैसे वो भी बताऊंगी मैं आपको। तो ज़्यादा से ज़्यादा करिए मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो कैसा लगा? मैंने खुद से वो डिज़ाइन की है अपनी गाउन। तो आज के लिए इतना ही और फिर आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। तभी के लिए अल्लाह हाफिज़।